आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। इस वीडियो के अंतर्गत हम जितनी भी फसलें हैं उनसे संबंधित जो भी प्रश्न हमारी परीक्षाओं में आते हैं उन सभी प्रश्नों को हम एक जगह लेकर आए हैं। इस वीडियो के अंतर्गत आपको पूरे फसल से संबंधित उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को बताया जाएगा जो आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो आइए उन प्रश्नों को देखते हैं। बात करते हैं हमने पहले प्रश्न की, IRRI International Rice Research Institute situated in, International Rice Research Institute कहाँ पर स्थापित है? तो ये स्थापित है मनीला फिलीपींस, मनीला फिलीपींस में, फिलीपींस में। Next question, the gas release from rice field, धान की खेत से कौन सी गैस निष्कासित होती है? तो धान के खेत से CH4 methane gas, methane gas निष्कासित होती है। Next question, fruit of rice is known as, धान के दाना किस प्रकार का फल होता है, उसके फ्रूट को क्या कहते हैं? तो कैरियोऑप्सिस। किस टाइप का होता है? तो caryopsis. Next question, best bio fertilizer used in paddy, धान के खेत में प्रयोग किए जाने वाला जैव उर्वरक है azolla. Next question, inflorescence of rice is known as, धान के पुष्पक्रम को कहते हैं panicle. Next, SRI method related to, SRI method क्या है? धान की नर्सरी की उगाने की एक विधि है जिसका नाम पूरा है system of rice intensification, intensification. इसकी खोज किसने की थी? हेनरी डा लाउनी, लाउनी ने की थी। कहाँ? मेडागास्कर में। मेडागास्कर में अंडर ड्राउट कंडीशन, सूखे कंडीशन में इस विधि से क्या किया जाता है? धान की नर्सरी उगाई जाती है। Next question, gene responsible for dwarfness of rice, धान के बौनेपन के लिए कौन सा जीन उत्तरदायी है? तो वो जीन है DG Ujjain. Next question, sowing time of Aus autumn rice, धान की फसल जब हम एक साल में तीन जो मौसमों में धान की फसल उगाते हैं तो अस ऑटम सीजन में जो फसल उगाते हैं उसकी हम सोइंग कब करते हैं? तो उसकी सोइंग हम करते हैं अप्रैल से लेके मई में। यही पूछ दे अमन का, ये तीनों सीजन में उगाए जाने वाला है, इसका नाम इसलिए है अस, अमन और बोरो। अमन की सोइंग कब करते हैं? जून से जुलाई में, और बोरो की नवंबर से दिसंबर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रोटीन ऑफ राइस, राइस के प्रोटीन को क्या कहते हैं? तो ओराइजाजेनिन। और धान में प्रोटीन की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? 6 से 7%। Next question, Depok method introduce from, तो डेपोक विधि कहाँ से आई है, कहाँ इसकी खोज हुई? फिलीपींस में।
डेपोक विधि की खोज कहाँ हुई? फिलीपींस में हुई है। डेपोक विधि में पौधे कितने दिन में, डेपोक विधि से देखिए कौन कौन से प्रश्न आते हैं। डेपोक विधि की इंट्रोड्यूस कहाँ से हुआ है, कहाँ से इसकी खोज हुई थी? तो फिलीपींस में डेपोक विधि से नर्सरी तैयार करने की विधि सर्वप्रथम विकसित की गई। इसमें पौधे कितने दिन में तैयार होते हैं? तो 11 से 14 डेज के अंतर्गत पौधे धान के तैयार हो जाते हैं। इसके लिए 1 हेक्टेयर के लिए अगर आपको ट्रांसप्लांटिंग के लिए राइस उगाना है, नर्सरी तैयार करनी है, तो कितनी भूमि चाहिए? तो लगभग 45 से 50 मीटर स्क्वायर आवश्यक होती है। अगर पूरे 1 हेक्टेयर के धान इतने ही नर्सरी में 45-50 मीटर स्क्वायर में ही तैयार हो जाती है। और प्रति मीटर स्क्वायर 1.5 से 3 किलोग्राम बीज की मात्रा लगती है पर मीटर स्क्वायर। बीज की कितनी मात्रा लगेगी? 1.5 से 3 kg पर मीटर स्क्वायर। और कितना मीटर स्क्वायर पर 1 हेक्टेयर का पूरा खेती होगा? 45 से 50 मीटर स्क्वायर पे। ये विधि कहाँ विकसित हुई है? तो फिलीपींस में विकसित हुई है। Next question, Khaira disease of rice due to, तो ये आपको हम बताए हुए हैं जिंक की कमी से, जिंक की कमी से। और इसकी खोज कौन की थी, कौन किया था? YL नैने ने, पंतनगर में, पंतनगर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है puddling is related to. Puddling एक प्रक्रिया है, एक विधि है, एक शस्य क्रिया है, वो संबंधित है किससे? तो राइस क्रॉप से, जिसको पलेवा भी कहते हैं। Next question, test weight of rice. इस टेस्ट वेट ऑफ राइस कितना होता है? 25 ग्राम। ये 25 ग्राम क्या है? 1000 दाने का भार। 1000 दाने का भार कितना होता है? 25 ग्राम। और यही हम बात करें बासमती राइस की तो 21 ग्राम होता है। Next question, miracle rice of India किसे कहा जाता है? तो जया को। Next question, suitable water log variety of rice. Bharat में सूटेबल कौन सी ऐसी किस्म है जो जलमग्न रहती है? तो उस वैरायटी का नाम ही है जलमग्न, इसलिए आपको याद होना चाहिए जलमग्न। जलमग्न जो वैरायटी है वाटर लॉग कंडीशन के लिए उपयुक्त मानी जाती है। वाटर लॉग मतलब जो जल जहाँ, ऐसा क्षेत्र जहाँ जल भरा रहता है। Next question, akochi disease due to. धान में जो अकोची डिजीज लगता है वो किसके कारण लगता है? हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण। Next question, most critical stage of for irrigation. धान में सिंचाई की मुख्य क्रांतिक अवस्था कौन सी अवस्था है? तो बूटिंग स्टेज, बूटिंग स्टेज। अब बात करें हलिंग परसेंटेज ऑफ राइस, तो हलिंग परसेंटेज ऑफ राइस 70 से 75% होता है। ये हलिंग परसेंटेज होता क्या है? तो हलिंग परसेंटेज होता क्या है? Weight of rice grain upon में weight of paddy grain इंटू 100, या आप राइस ग्रेन को हल्ड कर देंगे। हल्ड मतलब होता है भूसा रहित, जिसमें भूसा की मात्रा नहीं रहेगी। और पैडी क्या है, अनहल्ड है, मतलब जो भूसा के साथ जब धान की बात करेंगे तो उसको हम पैडी कहेंगे, और जब भूसा रहित दाने की बात करेंगे तो उसको राइस कहेंगे, राइस ग्रेन कहेंगे। तो इसका अनुपात को जब हम 100 से मल्टीप्लाई करते हैं तो उसी को हलिंग परसेंटेज कहते हैं। तो धान के हलिंग परसेंटेज 70 से 75 होता है। और एक प्रश्न है, जैसे सिलिका, सिलिका किस फसल के लिए उपयोगी होता है? तो सिलिका देते हैं हम राइस में, राइस में देते हैं, शुगर केन में भी सिलिका के। सिलिका क्या है, एक तरह का फंक्शनल न्यूट्रिएंट है, फंक्शनल न्यूट्रिएंट। आप हमारे सॉइल साइंस के क्लास में देखेंगे तो हमने फंक्शनल न्यूट्रिएंट के बारे में बताया, जिसके बारे में किसने बताया, एफ निकोलसन ने बताया कि कितने फंक्शनल क्रियाशील तत्व, कितने क्रियाशील तत्व बताए थे, 4, नावा सीको, सोडियम था, वेनेडियम था, सिलिकॉन था और कोबाल्ट था। तो इसमें सिलिकॉन जो है वो किसके लिए उपयोगी होता है, किस फसल के लिए, तो राइस के लिए और शुगर केन के लिए। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है CIMMYT, central international de measurement of de maize by Trigo, जिसका इंग्लिश में अगर नाम आप पढ़ेंगे तो international centre for the improvement wheat and maize. ये कहाँ पे स्थापित है, तो मैक्सिको में। ये कहाँ पे स्थापित है, तो मैक्सिको में। जाहिर सी बात है सीमेट, सीमेट स्थापित है मैक्सिको में। वीट प्रोटीन is called, गेहूं के प्रोटीन को हम कहते हैं ग्लूटीन। कितनी मात्रा होती है, 9 से 11%। Next question, inflorescence of wheat, गेहूं के पुष्प क्रम को हम कहते हैं spike. Next question, native wheat of wheat, गेहूं से संबंधित खरपतवार है, तो गेहूं संबंधित खरपतवार है फ्लेरिस माइनर, फ्लेरिस माइनर, जिसको हिंदी में हम कहते हैं गेहूं का मामा, गेहूं का मामा, Phalaris minor. Which herbicide used against Phalaris minor? Phalaris minor के अगेंस्ट फ्लेरिस माइनर को रोकने के लिए या उन्हें नष्ट करने के लिए हमें किस खरपतवार नाशी का प्रयोग करते हैं, तो isoproturon, isoproturon. Next question, gene responsible for dwarfness in wheat, गेहूं के बौनेपन के लिए कौन सा जीन उत्तरदायी है, तो नोरेन 10, नोरेन 10। कहते हैं हमने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, लर्मा राजो सोनरा 6364 is variety of wheat. ये गेहूं की महत्वपूर्ण किस्में हैं जिसको सन 1965 में सी सुब्रमण्यम द्वारा जो उस समय के एग्रीकल्चर मिनिस्टर थे उनके द्वारा इंपोर्ट कराया गया। इन वेराइटियों का रोल ग्रीन रिवोल्यूशन में बहुत ही बड़ा योगदान था। इन लर्मा राजों का जो ग्रीन रिवोल्यूशन था, जो हरित क्रांति था, उसमें बहुत ही बड़ा योगदान था। Next question, UG 99 is variety of wheat. ये गेहूं की वैरायटी है, UG 99, Uganda 99 variety जो है वो गेहूं की वैरायटी है और ये वैरायटी उपयोगी है वीट रस्ट के प्रति रेजिस्टेंस वैरायटी है। ये वैरायटी वीट रस्ट, गेहूं का जो रतुई रोग लगता है उसके प्रति रेजिस्टेंस वैरायटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है critical stage of irrigation in wheat. गेहूं की सिंचाई की मुख्य क्रांतिक अवस्था है, तो गेहूं की सिंचाई की मुख्य क्रांतिक अवस्था है CRI जिसका फुल फॉर्म है क्राउन रूट इनिशिएशन स्टेज, जिसको हम हिंदी में कहते हैं शिखर जड़ बनने की अवस्था। ये अवस्था कितने दिन पे आती है? 20 से 25 डेज पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर गेहूं में सिंचाई की उपलब्ध मात्रा है तो कितनी सिंचाई करनी चाहिए? 5 सिंचाई करनी चाहिए। तो 5 सिंचाई का अगर आप याद करना चाहेंगे तो CTJFM, मतलब crown root initiation stage, tillering stage, jointing stage, flowering stage और मिल्किंग स्टेज। ये 5 स्टेज होती है, 5 अवस्था होती है जिसमें गेहूं की सिंचाई को बहुत ही आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोइंग डेप्थ ऑफ वीट। जो गेहूं रहता है उसकी बुआई कितनी गहराई पे करनी चाहिए? तो 5 सेंटीमीटर की गहराई पे। Next question, DT 46 is the variety of, तो DT 46 variety है ट्रिटकेल की, ट्रिटकेल की वैरायटी। और ट्रिटकेल को आपको पता है कि ट्रिटकेल को क्या कहते हैं? फर्स्ट मैन मेड सीरियल, मनुष्य द्वारा निर्मित पहला खाद्यान्न फसल, फर्स्ट मैन मेड सीरियल। और ये किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो ये वीट इंटू राई का क्रॉस है, वीट इंटू राई का क्रॉस करके इसको तैयार किया गया है ट्रिटकेल को। अब बात करें वीट, वीट क्या है? एलो हेक्सापोलाइड इन नेचर है, allo hexaploid, allo hexaploid. Next question, basic chromosome number of wheat. गेहूं का आधारी गुणसूत्र संख्या है तो 7। Next question, king of cereal, king of cereal किसको कहते हैं? वीट को कहते हैं। उसके बाद क्वेश्चन है क्वीन ऑफ सीरियल किसे कहते हैं? तो क्वीन ऑफ सीरियल हम कहते हैं मेज को। Next question, maize protein is called. Maize जो मक्का है, मक्का की प्रोटीन को क्या कहलाती है? मक्का की प्रोटीन को हम जीन कहते हैं, मक्के की प्रोटीन को हम जीन कहते हैं। Which amino acid deficient in maize, maize में किस अमीनो एसिड की कमी पाई जाती है? अमीनो एसिड क्या होता है? अमीनो एसिड से प्रोटीन का निर्माण होता है। तो मक्का में कौन से अमीनो एसिड की कमी पाई जाती है? ट्रिप्टोफेन, and lysine. एक क्वेश्चन और पूछता है कि अगर आप मक्का का पर डे कंजप्शन कर रहे हैं, अगर केवल आप मक्के पर आधारित है भोजन आपका क्या है, केवल आप मक्का खा रहे हैं, तो आपको कौन सा रोग होगा? तो आपको पेलाग्रा रोग होगा, पेलाग्रा रोग होगा जो कि विटामिन बी के कमी से होता है। तो पेलाग्रा रोग होगा क्योंकि इसमें विटामिन बी का कंटेंट बहुत ही कम होता है मेज में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जवाहर, सोना, विक्रम, किसान, विजय, अंबर, ये वेराइटी है किसकी? तो मेज की वैरायटी है। और ये कैसी वैरायटी है? कंपोजिटी वैरायटी है, कंपोजिटी वैरायटी है। इसके अतिरिक्त और कौन कौन सी वैरायटी है? तो इसके अतिरिक्त है शक्ति, प्रोटीना, रतन, गंगा 101, ये सब जो है आपकी मेज की वैरायटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है white bird of maize due to, white bird of maize किसके कारण होता है? तो जिंक के कमी के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है rabi maize grown in, rabi maize जो है जो सर्वाधिक ग्रोन किया जाता है कहाँ उत्पादित किया जाता है? तो बिहार में, बिहार में। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हाईएस्ट ड्रॉट टॉल। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। हाईएस्ट ड्रॉट टॉलरेंट क्रॉप, सर्वाधिक सूखा सहन करने वाली फसल है, तो उस फसल का क्या नाम है? बाजरा। बाजरा का जो वैज्ञानिक नाम है पेनिसिटम टाइफोइड्स है, Pennisetum typhoides. Next question, first male sterile line of bajra. Bajra की सबसे पहली नर नपुंसक लाइन कौन सी है? तो उसका नाम है Tift 23A। Next question, which state highest area and production in bajra? तो राजस्थान। राजस्थान का प्रथम स्थान है बाजरा के क्षेत्रफल तथा उत्पादन की दृष्टि से। Next question, male sterile variety of sorghum. Sorghum की मेल स्टेराइल वेराइटी का क्या नाम है? तो उसका नाम है combine Kafir 60। Next question, camel of desert किसे कहा जाता है? तो कैमल ऑफ डेजर्ट कहा जाता है सोरघम को। कैमल ऑफ डेजर्ट कहा जाता है सोरघम को। अब नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं SCN release from, SCN किसकी पत्तियों में पाया जाता है? तो SCN पाया जाता है सोरघम की पत्तियों में, सोरघम की पत्तियों में। इसीलिए बरसात के पूर्व सोरघम को, ज्वार को पशुओं को या मनुष्यों को नहीं खिलाना चाहिए, क्योंकि इसमें जो ये SCN रहता है ये जहरीला पदार्थ होता है। सोरघम में अगर हम बात करें तो सोरघम में लाइसिन अमीनो एसिड की तो कमी होती है, लाइसिन अमीनो एसिड की कमी होती है, लेकिन अगर बात करें ल्यूसिन, ल्यूसिन नामक अमीनो एसिड की अधिकता होती है। ये अमीनो एसिड प्रोटीन के निर्माण के लिए सहायक होते हैं। Next question, CHH1 is variety of Coordinate sorghum hybrid. ये वैरायटी किसकी है? सोरघम की वैरायटी है जो रिलीज हुई थी 1964 में। Next question, inflorescence of sugar cane. Sugar cane के पुष्पक्रम, गन्ना के पुष्पक्रम को हम कहते हैं एरो। और जब इसी एरो को हम हटा देते हैं, जब निकालने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? एरोइंग। एग्जाम पूछता है एरोइंग प्रक्रिया संबंधित है किससे? तो गन्ना से। गन्ना के जब पुष्पक्रम को निकालने की क्रिया को क्या कहते हैं? एरोइंग कहते हैं। Top 1/3 portion is used from, गन्ना के ऊपर के 1/3 भाग का प्रयोग हम करते हैं तो सीड्स के रूप में, बीज के रूप में लगाने के लिए हम प्रयोग करते हैं गन्ने के ऊपर का 1/3 भाग। एग्जामिनेशन पूछते हैं गन्ने के कौन से भाग को बीज के लिए प्रयोग किया जाता है, ऊपर का भाग के नीचे के भाग के बीच का भाग, तो आपको क्या टिक करना है, ऊपर के 1/3 भाग को हम बीज के रूप में उपयोग करते हैं। Seeds should be treated with एग्लॉल। एग्लॉल के रसायन से सेट्स को, सेट्स मतलब जो उसके हम 1/3 भाग ले रहे हैं उसको हम ट्रीटेड करते हैं, उपचारित करते हैं किसके द्वारा? एगलाल नामक रसायन के द्वारा। क्योंकि ये लाल सड़न रोग के प्रति रोकने के लिए हम किससे करते हैं? एगलाल के रसायन से उसको उपचारित करते हैं। गन्ने का लाल सड़न रोग किसके द्वारा होता है? तो एक कवक के द्वारा होता है। और उस कवक का क्या नाम है? कोलियोट्रोटिकम नामक स्पीसीज के कारण होता है। कोलियोट्रोटिकम नामक स्पीसीज के कारण गन्ने में लाल सड़न रोग लगता है। Next question, noble cane sugar cane is known as, noble cane किसे कहा जाता है? तो नोबल केन कहा जाता है सेक्रम ऑफिसिनेरम, ऑफिसिनेरम को। इसका विकास किसने किया था? तो TS Venkat Raman. अगर इसके साथ साथ एक प्रश्न और हम देखें कि IISR Indian Institute of Sugarcane Research स्थापित है कहाँ पे? लखनऊ में। और SBI sugar cane breeding institute, sugar cane breeding institute स्थापित है कोयम्बटूर, कोयम्बटूर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, sucrose content in sugar cane. Sugar cane में सुक्रोज की मात्रा होती है, परिपक्व शुगर केन में सुक्रोज की मात्रा होती है 13 से 24%। Brix ratio of sugar cane, अगर एक परिपक्व शुगर केन है, परिपक्व आपका गन्ना है, तो उसमें ब्रिक्स रेशियो उसका कितना होगा? लगभग 16 से 18 होता है मैच्योर शुगर केन का ब्रिक्स रेशियो। ये ब्रिक्स रेशियो द्वारा हम मैच्योरिटी का मापन करते हैं कि ये परिपक्व है कि नहीं गन्ना। और इसका ब्रिक्स रेशियो का मापन हम किसके द्वारा करते हैं? तो रिफ्रैक्टोमीटर नामक यंत्र के द्वारा। किसके द्वारा? रिफ्रैक्टोमीटर नामक यंत्र के द्वारा।
Tying and earthing up एक सस्य क्रिया है। टाइंग मतलब क्या होता है, जब गन्ने के जो पत्तियां होती हैं जब बहुत बड़ी बड़ी हो जाती हैं तो उनको लपेट के एक जगह में बांध दिया जाता है, उनको पत्तियों के माध्यम से ही बांध दिया जाता है, तो उस प्रक्रिया को टाइंग अप कहते हैं। और अर्थिंग अप कहते हैं मिट्टी को चढ़ाने की प्रक्रिया। तो टाइंग अप अर्थिंग अप प्रक्रिया संबंधित है शुगर केन से। हालांकि अर्थिंग अप की प्रक्रिया आप आलू में भी करते हैं, लेकिन टाइंग की प्रक्रिया किसमें करेंगे, केवल शुगर केन में। टाइंग की जो प्रक्रिया होती है वो अगस्त मंथ में होती है, अगस्त मंथ में। और जो अर्थिंग अप की प्रक्रिया है तो गन्ने में अर्थिंग अप की प्रक्रिया हम करते हैं जून जुलाई में, जून जुलाई में। Row to row spacing of sugar cane, sugar cane के पत्ती से पत्ती की दूरी या दो पौधे से बीच की दूरी कितनी रखते हैं, 90 centimetre. Next question, gasohol is prepared from, तो गैसोहोल प्रिपेयर्ड होता है 80% पेट्रोल से प्लस 20% अल्कोहल से। ये अल्कोहल किससे प्राप्त किया जाता है, तो गन्ने से। ये कहाँ तैयार, मतलब ये 20% अल्कोहल गन्ने से तैयार करता है। और ये गैसोहोल का अक्सर प्रचलन कहाँ है, ब्राजील में है। और ये गैसोहोल का प्रयोग हम क्या करते हैं, ऑटोमोबाइल को चलाने के लिए, वाहनों को चलाने के लिए हम प्रयोग करते हैं, ऑटोमोबाइल में यूज करते हैं। अब हम बात करते हैं sour taste of leaves of gram, तो जो चने की पत्ती है उसके खट्टेपन के लिए उत्तरदायी है तो maleic and oxalic acid, maleic और ऑक्जेलिक एसिड। कभी कभी एग्जाम में केवल मैलिक एसिड देंगे तो आप मैलिक एसिड पर टिक मारेंगे, लेकिन इसके लिए उत्तरदायी दोनों है, मैलिक और ऑक्जेलिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन है protein percentage of gram, gram में प्रोटीन का परसेंट होता है, चने में प्रोटीन की मात्रा होती है 21%। नेक्स्ट क्वेश्चन है nipping is related with, nipping मतलब खोटाई करने की प्रक्रिया संबंधित है तो चने से। ये खोटाई की प्रक्रिया बुआई के कितने दिन बाद करते हैं, तो लगभग 30 से 40 दिन बाद करते हैं ये खोटाई की प्रक्रिया। Next question, wilt resistance variety of gram, चने की ऐसी किस्म बताइए जो उकठा रोग के प्रति प्रतिरोधी होता ही है, मतलब उस किस्म में उकठा रोग नहीं लगता है, तो वो वैरायटी है अवरोधी, वैरायटी का नाम है अवरोधी। नेक्स्ट क्वेश्चन है IIPR, Indian Institute of Pulse Research, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान स्थित है, तो कल्याणपुर कानपुर, कल्याणपुर कानपुर में। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है Upas 120, Prabhat Mukta, ICPH 8 is the variety of, तो ये किसकी किस्म है, अरहर की। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछता है उपास 120 शॉर्ट ड्यूरेशन की किस्म है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपके परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। White gold is known as, सफेद सोना किसे कहा जाता है, तो कॉटन को।
Next question, first hybrid of cotton, cotton की प्रथम संकर किस्म कौन सी है? तो H4, जिसका विकास किसने किया था? CT Patel ने इस वैरायटी को डेवलप किया था। Next question, Surya, Savita, Varalakshmi, Dhanlaxmi is the variety of cotton. अब हम बात करते हैं ginning percentage of cotton. Ginning percentage of cotton कितना होता है? 24 से 43% होता है। बिनौले से रेशो के निकालने का जो प्रतिशत होता है उसी को हम गिनिंग प्रतिशत कहते हैं। इसका सूत्र क्या है? तो वेट ऑफ लिंट रेशे की अपॉन में weight of seed cotton, weight of seed of cotton taken for ginning, ginning के लिए उपयोग किए गए बीज की मात्रा इंटू 100, इसी का जो प्रतिशत मात्रा होता है इसी को हम क्या कहते हैं? Ginning percentage. तो गिनिंग परसेंटेज का ये सूत्र होता है। Next question, maturity of fibre is measured by, जो रेशे की परिपक्वता मापी जाती है किसके द्वारा? एरिलोमीटर द्वारा। किसके द्वारा? तो एरिलोमीटर द्वारा। कभी कभी परीक्षाओं में पूछते हैं कि ठीक है भाई रेशे की परिपक्वता तो आप नाप ले रहे हैं एरिलोमीटर द्वारा, लेकिन थिकनेस किसके द्वारा मापी जाती है? थिकनेस ऑफ फाइबर। तो थिकनेस ऑफ फाइबर किसके द्वारा मापी जाती है? तो थिकनेस ऑफ फाइबर मापी जाती है नेपीनेस द्वारा, नेपीनेस द्वारा। ठीक है। अब next question, 1 bale of cotton का वेट कितना होता है? तो 170 kg। Next question, BT cotton effective against, BT cotton किसके ऊपर इफेक्टिव है? तो cotton ball worm, cotton ball worm नामक इंसेक्ट के। Next question, toxic substance of cotton seed, जो कपास के बीज होते हैं उसमें जहरीला पदार्थ पाया जाता है, उसका नाम क्या है? गॉसिपॉल, गॉसिपॉल, गॉसिपॉल नामक उसमें जहरीला रसायन पाया जाता है। 1 bale of jute is, एक बेल ऑफ जूट का वजन कितना होता है? 180 kg। ये बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करता है, तो इसको आप ध्यान से पढ़ेंगे। अब हम पढ़ते हैं retting is related with, retting एक प्रक्रिया होती है जो संबंधित है किससे? जूट से। ये एक माइक्रोबियल प्रोसेस होता है सूक्ष्म जीवों के द्वारा, जो एनएरोबिक बैक्टीरिया होते हैं, एनएरोबिक बैक्टीरिया द्वारा ये प्रक्रिया कराई जाती है, जिस प्रक्रिया में लगभग 8 से 30 दिन का समय लगता है और 34 डिग्री सेंटीग्रेड के तापक्रम पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है किंग ऑफ वेजिटेबल is, तो किंग ऑफ वेजिटेबल किसे कहते हैं? पोटैटो को कहते हैं। अगर इसी के साथ हम बात करें CPRI central potato research institute कहाँ स्थापित है? तो सोलन हिमाचल प्रदेश, सोलन हिमाचल प्रदेश।
Next question, TPS true potato seed is related with. True potato seed संबंधित है तो आलू से। इसका विकास किसने किया? तो रामानुजन ने किया। रामानुजन वैज्ञानिक थे जिन्होंने ट्रू पोटैटो सीड का डेवलप किया, जिसके लिए 1 हेक्टेयर के लिए ट्रू पोटैटो सीड की कितनी मात्रा आवश्यक होती है? 100 से 150 ग्राम। 100 से 150 ग्राम पोटैटो का जो बीज रहता है, आलू के बीज की आवश्यकता होती है 1 हेक्टेयर के बुआई नर्सरी तैयार करने के लिए। 1 हेक्टेयर में अगर हमको नर्सरी लगानी है तो कितने हमको बीज की मात्रा है? 100 से 150 ग्राम। अब अगर हम बात करें कि अगर आलू को समानता हम आलू को ही लेते हैं बीज के रूप में तो उसका वजन कितना होना चाहिए? लगभग 25 ग्राम। अगर हम आलू को लेते हैं और उसमें 2 से 3 बड्स होने चाहिए, कलिका होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रूट टाइप ऑफ पोटैटो, आलू का फल किस प्रकार का होता है? तो बेरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है which fertiliser should not use potato crop. ऐसी कौन से उर्वरक है जिसका हम आलू की खेती या सोलेनेसी क्रॉप में उपयोग नहीं करते हैं? तो पोटेशियम क्लोराइड का। पोटेशियम क्लोराइड का इसलिए प्रयोग नहीं करते हैं क्योंकि ये स्टार्च का जो इसमें आलू में क्या होता है, स्टार्च सबसे ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है, तो स्टार्च का जो इकट्ठा होता है उसमें स्टार्च के वृद्धि में ये क्या करता है, अवरोध पैदा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्यूबर इलोंगेशन, जो कंद रहते हैं वो कितने दिन में बड़े होते हैं? तो लगभग 50 से 80 day after planting, day after planting में। अब कभी कभी पूछता है आपसे स्टोलन का इलोंगेशन कब होता है, सॉरी स्टोलन डेवलपमेंट कब होता है? तो स्टोलन का डेवलपमेंट होता है लगभग 20 से 50 DAP। DAP का मतलब होता है डे आफ्टर प्लांटिंग, पौध लगाने के 20 से 50 दिन बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है dormancy breaker used in potato. आलू की सुसुप्ता अवस्था तोड़ने के लिए हम किस रसायन का प्रयोग करते हैं? तो 1% थायोयूरिया, 1% थायोयूरिया का प्रयोग करते हैं। अब हम बात करते हैं groundnut content protein and oil. तो ग्राउंड नट में कितने परसेंट प्रोटीन होते हैं? लगभग 26% प्रोटीन और 45% तेल की मात्रा पाई जाती है। Popping is related with, popping एक प्रक्रिया है जो संबंधित है ग्राउंड नट से, मूंगफली से। ग्राउंड नट को क्या कहते हैं? मूंगफली कहते हैं। मूंगफली प्रक्रिया है। इस पॉपिंग में होता क्या है? पॉपिंग एक प्रक्रिया है जिसमें मूंगफली में दाने ही नहीं पड़ते, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? पॉपिंग। और एक प्रक्रिया और है पेगिंग की। पॉपिंग और पेगिंग दो प्रक्रिया है। पेगिंग प्रक्रिया क्या है? जब मूंगफली में दाने पड़ते हैं, जब उसमें पॉट्स में, जब उसके पॉट्स में दाने पड़ते हैं तो उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? पेगिंग कहते हैं। पेगिंग की अवस्था कब आती है? लगभग 55 डे बाद।
लगभग बुआई के 55 दिन बाद पेगिंग होता है, जब फली में दाने पड़ते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है ज्योति इस वेराइटी ऑफ, तो ज्योति वेराइटी है ग्राउंड नट की, और कौन सी वेराइटी है? Bunch type. Bunch का मतलब है गुच्छे वाली है, गुच्छे वाली किस्म है। अब गुच्छे वाली किस्म है तो इससे एक दो प्रश्न और हम लोग तैयार करते हैं। गुच्छे वाली प्रश्न का जो गुच्छे वाली किस्म है उसका अंतरण हम कितना रखते हैं? 30 × 10 सेंटीमीटर, और बीज की मात्रा कितनी रखते हैं? 100 से 120 kg प्रति हेक्टेयर। अगर यही हम बात करें स्प्रेडिंग वैरायटी, मतलब फैलने वाली वैरायटी, स्प्रेडिंग वैरायटी में कौन सी आती है? चंद्रा, चंद्रा आती है। चंद्रा जो है वो क्या है? फैलने वाली वैरायटी है। तो इसका अंतरण हम कितना रखते हैं? 30 × 15 सेंटीमीटर रखते हैं, और इसमें बीज की मात्रा 80 से 100 kg प्रति हेक्टेयर रखते हैं। ये ध्यान दीजिएगा, चंद्रा क्या है? फैलने वाली किस्म है, स्प्रेडिंग फैलने वाली वैरायटी है। Next question, bitterness of groundnut. Groundnut में जो खट्टापन आता है, कभी कभी मूंगफली खाने में खट्टा लगता है, तो वो किसके कारण होता है? अल्फा टॉक्सिन, अल्फा टॉक्सिन के कारण होता है। ये अल्फा टॉक्सिन किसके कारण निकलता है? ये कवक के द्वारा निकलता है। उस कवक का नाम है एस्परगिलस फ्लेवस। ये खेत में नहीं होता है, ये स्टोरेज समय, जब हम मूंगफली को स्टोरेज करते हैं तो उस समय अगर नमी की मात्रा बहुत कम है, जब नमी की मात्रा बहुत, मॉइस्चर परसेंटेज बहुत कम हो जाता है, तो उस समय क्या होता है, ये कवक एक्टिव हो जाता है, जिससे एक रसायन निकलता है, जिसके कारण मूंगफली क्या होती है, खट्टापन आ जाता है। तो इसके लिए हम क्या बचाव के लिए क्या करते हैं, लगभग 8% मॉइस्चर को रखते हैं, नमी की मात्रा को रखते हैं जहां हम मूंगफली को स्टोरेज करते हैं। Selling percentage of groundnut, groundnut में सेलिंग परसेंटेज कितना होता है? 70% होता है। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है which crop is known as yellow jewel. जो पीला गहना किस फसल को कहा जाता है? तो सोयाबीन को, सोयाबीन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोटीन और and oil content in soybean. Protein और ऑयल की मात्रा कितनी पाई जाती है सोयाबीन में? तो सोयाबीन में 42% प्रोटीन एंड 20% ऑयल की मात्रा पाई जाती है। Next question, Ankur Shilajit Alankar Punjab 1 is the variety of, तो ये सोयाबीन की वैरायटी है, सोयाबीन की। नेक्स्ट है सीड रेट ऑफ सोयाबीन, तो 70 से 80 kg प्रति हेक्टेयर। इसके साथ साथ आप जानिए कि इसकी ग्रोइंग जब हम इसको लगाते हैं तो कितने गहराई पे लगाते हैं, तो लगभग 3 सेंटीमीटर की गहराई पे इसको हम डेप्थ रहती है, इसकी सीड को डेप्थ करते हैं, इतने गहराई पे बोते हैं। और इसके इनफ्लोरेसेंस के इनफ्लोरोसेंस को क्या कहते हैं? तो रेसिम, रेसिमोस कहीं कहीं लिखा रहेगा, कहीं कहीं रेसिम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है pungency of mustard due to. Mustard में पंजेंसी गंध किसके कारण होती है? तो आइसोथायोसाइनेट के द्वारा। क्वेश्चन है fruit of mustard is known as. Fruit of mustard को क्या कहते हैं? सिलिकुआ। मस्टर्ड के फ्रूट को क्या कहते हैं? तो सिलिकुआ कहते हैं। Pusa Jai Kishan is the variety develop from. Pusa Jai Kishan जो मस्टर्ड की वेराइटी, जो सरसों की एक किस्म है, वो डेवलप किसके द्वारा की गई है? सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन द्वारा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप देखे होंगे अपने परीक्षाओं में आपके पूछा ही जाते हैं कि सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन से डेवलप मस्टर्ड की कौन सी वेराइटी है, तो उस वेराइटी का नाम है Pusa Jai Kishan. Next question, oil percentage in mustard. तो मस्टर्ड में तेल की मात्रा होती है 40%। हेड ऑफ सनफ्लावर, सनफ्लावर का जो हेड होता है या इन्फ्लोरेंस होता है, इसको क्या कहते हैं? कैपिथिलम। मुंडक प्रकार का पुष्पक्रम पाया जाता है। इसमें किस प्रकार का पुष्पक्रम पाया जाता है? मुंडक। नेक्स्ट क्वेश्चन है modern Jwalamukhi is the variety of sunflower. Next question, topping. Topping is related from. Topping is related from किसके से संबंधित है? तो ये टोबैको से संबंधित है, टोबैको से। टॉपिंग में क्या होता है? रिमूवल ऑफ टर्मिनल बर्ड, शीर्षस्थ कलिका को अलग करना या तोड़ देना ही क्या कहलाता है? टॉपिंग। किसमें? टोबैको में। दूसरा क्वेश्चन है priming is related from. Priming related है टोबैको से। ये सब सस्य प्रक्रिया है, ये किससे संबंधित है? तंबाकू से। इस प्रक्रिया में क्या करते हैं, जो मैच्योर्ड लीव होते हैं, मैच्योर्ड लीव्स, जो परिपक्व पत्तियां होती हैं, सभी पत्तियां एक साथ परिपक्व नहीं होती हैं, जो जो पत्तियां परिपक्व होती हैं उनको तोड़ते रहते हैं, तो उसी प्रक्रिया को प्राइमिंग कहते हैं। लगभग तंबाकू में 5 से 6 प्राइमिंग की आवश्यकता होती है। 5 से 6 बार इसकी मैच्योर्ड पत्तियों को हम तोड़ते हैं। जब जब पत्तियां मैच्योर जैसे जैसे होती जाती हैं, हम पत्तियों को तोड़ते रहते हैं। नेक्स्ट, इसी की तरह एक है क्यूरिंग। क्यूरिंग भी एक प्रक्रिया है जो तंबाकू से ही संबंधित है। क्यूरिंग भी एक प्रक्रिया है, तंबाकू से ही संबंधित है। इसमें हम क्यूरिंग में क्या कहते हैं, पत्तियां जो रहती हैं, पत्तियों की सुखाई, पत्तियों की सुखाई करते हैं, सुखाते हैं पत्तियों को, drying of leaves. Next question है टोबैको ग्रोन मोनोक्रॉपिंग। तंबाकू को किस जगह मोनोक्रॉप के रूप में उगाया जाता है? तो तंबाकू को आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में, गुंटूर जिले में नाटो नाटो नामक तंबाकू को मोनोक्रॉपिंग के रूप में उगाया जाता है। सेम पीस ऑफ लैंड पे एक ही क्रॉप को लगातार हर बार उगाना ही मोनोक्रॉपिंग कहलाता है। और वो कौन सी किस्म है? नाटो किस्म है। किस जगह? आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिलों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है first hybrid variety of tobacco. तो प्रथम हाइब्रिड वैरायटी ऑफ टोबैको है GTH1। Next question, which soil is better in tobacco cultivation? तंबाकू के उत्पादन के लिए कौन सी मृदा उपयुक्त मानी जाती है? तो एसिडिक सॉइल। कभी कभी जैसे आप पढ़ने के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे कि क्यों नहीं इसके लिए सोडिक सॉइल, तो सोडिक सॉइल इसलिए नहीं महत्वपूर्ण मानी जाती है क्योंकि सोडिक सॉइल में क्लोरीन का इसका क्या करता है, तंबाकू एब्जॉर्ब कर लेता है क्लोरीन को सोडिक सॉइल में, ठीक है। तो सोडिक सॉइल में जब क्लोरीन का एब्जॉर्बेशन कर लेता है तो उसके जो पत्तियां रहती हैं उसमें बर्निंग क्वालिटी, जो उसके जलने के गुण होते हैं वो क्या होती हैं, बहुत ही खराब हो जाते हैं, पुअर क्वालिटी हो जाती है। इसलिए सोडिक सॉइल को नहीं रेफर किया जाता है कि तंबाकू को आप सोडिक सॉइल में उगाइए। तंबाकू की अच्छी खेती होती है एसिडिक सॉइल, अम्लीय मृदा में। Next question, removal of lateral branch in tobacco. तंबाकू की पार्श्व शाखाओं को तोड़ने की प्रक्रिया या हटाने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? तो desuckering, desuckering. Next question, oil content in sunflower 45 से 50% तेल की मात्रा होती है। Sunflower is day neutral crop, day neutral plant. Next question, Central Tobacco Research Institute located in, Central Tobacco Research Institute located in Rajahmundry, Andhra Pradesh, Rajahmundry, Andhra Pradesh. तो ये क्रॉप साइंस से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे। आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा आपको ये प्रश्न कैसे लगे।